मैंने दो महीने पहले Scam 2003 के फर्स्ट पांच एपिसोड का review किया था and no doubt sony liv पर स्ट्रीम हो रहे Scam 2003 का वॉल्यूम वन स्टोरी वाइज एंड स्टोरी के स्क्रीन प्ले वाइज काफी अच्छा और एंगेजिंग था। और अब आया है इसी शो का वॉल्यूम टू यानी कि फाइनल पांच एपिसोड्स। और शो के ये अगले पांच एपिसोड्स देखने के बाद मुझे रीजन पता चल गया कि क्यों पूरे दस एपिसोड एक साथ रिलीज नहीं किए गए। बताता हूं पहले इंट्रो। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। स्टोरी एक रियल लाइफ कैरेक्टर ने रियल लाइफ में किए तीस हजार करोड़ के stamp paper घोटाले की है, जो घोटाला आपको इस शो के फर्स्ट हाफ में दिखेगा यानी कि वॉल्यूम वन में दिखेगा। बट सेकंड हाफ यानी वॉल्यूम टू में दिखाया गया है कि कैसे telgi इस स्कैम में फंसा, कैसे इन्वेस्टिगेशन हुई, पॉलिटिकल पार्टीज कैसे telgi का पहले फायदा उठाना चाहती थी, telgi जेल में कैसा गया जिसके वजह से उसके पर्सनल लाइफ में कितने ज्यादा बवाल हो गए, वगैरह वगैरह। लेकिन इस वगैरह वगैरह के चक्कर में स्टोरी ऐसे मोड़ पे चली गई जिसे हम नॉर्मली हॉच पॉच कहते हैं। आई मीन इधर उधर हो गई, अपने रास्ते से भटकती हुई नजर आई। हालांकि ये रियल लाइफ इवेंट पर बेस्ड है, लेकिन शायद मेकर्स को पता था कि पहले पांच एपिसोड ही इस web show के सेलिंग पॉइंट्स है और उसी पहले पांच एपिसोड की वजह से लोग नेक्स्ट पांच एपिसोड देखने जरूर वापस आएंगे। सच कहूं, अगर मैं सिर्फ वॉल्यूम वन को स्टार्स देता तो एटलीस्ट फोर, फोर पॉइंट फाइव दे देता और सेकंड हाफ यानी वॉल्यूम टू को टू स्टार मैक्स देता। लेकिन ओवरऑल ये सीरीज आपको एंटरटेन जरूर करेगी, बस सेकंड हाफ आपको स्ट्रेच महसूस होने लगेगा और ऐसा लगने लगेगा कि जो भी कांड telgi ने वॉल्यूम वन में किए हैं बस उस पर पर्दा डालने की कोशिश की जा रही है हर एक एपिसोड में। मंत्री संतरी, पॉलिटिशियन, पुलिस डिपार्टमेंट, बस यही सब चलते रहता है सेकंड हाफ यानी कि वॉल्यूम टू में। बस इसका कंक्लूजन वाला लास्ट एपिसोड छोड़कर बाकी सब ऐसे एपिसोड है जो स्किप कर दो तो भी कोई टेंशन नहीं है। एंड बात एक्टिंग की करें तो एक से एक छोटे से छोटे कैरेक्टर की छाप आपके दिमाग में घर कर जाएंगी, क्योंकि इस पूरे सीरीज की कास्टिंग बहुत बढ़िया है और हर एक एक्टर ने कमाल काम किया है। एंड इस वाले वॉल्यूम टू में भोजपुरी एक्टर निरहुआ जो है उनका कैरेक्टर मेरे लिए एक सरप्राइज था। He has also done a commendable job. बाकी हर एपिसोड पैंतीस मिनट के आसपास का ही है तो ज्यादा लंबी सीरीज भी हम इसे नहीं कह सकते। गालियां बहुत ज्यादा है, न्यूडिटी नहीं है, तो गालियों से फर्क नहीं पड़ता, तो फैमिली के सामने देखना ना देखना आपकी मर्जी। मेरे तरफ से इस पूरे शो को ओवरऑल थ्री आउट ऑफ फाइव स्टार्स मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।